Hey everyone Thunder Poke channel में आप सभी का स्वागत है। आज मैं Oculus Film को एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। फिल्म शुरू होती है और दो बच्चों को किसी से भागते हुए दिखाया जाता है। तभी कहीं से एक नन्हा बालक उनके सामने प्रकट होता है और उनमें से एक को गोली मार देता है। टिम नाम के लड़के को मनोचिकित्सक के साथ दिखाया गया है और पहले दिखाया गया दृश्य लड़के का सपना है। मनोचिकित्सक उसे बता रहा था कि यह सपना उसके अतीत से संबंधित है। टिम ने बचपन में कुछ गलत किया है, इसलिए जेल में था। अब उन्हें 11 साल बाद रिहा किया गया है। टिम्स की बड़ी बहन कायली को दिखाया गया है। वह एक नीलामी में अपने मंगेतर के साथ काम करती है। अभी एक एंटीक शीशे की नीलामी चल रही थी। लोग यहाँ इस नीलामी घर में एंटीक मिरर खरीदने के लिए आए थे। मुक्त होकर कायली अपने भाई को जेल से लेने जाती है। बाद में उन्होंने दोपहर का भोजन किया और फिर कायली ने टिम को उसके साथ रहने की पेशकश की। वे दोपहर के भोजन के दौरान एक गुप्त वादे के बारे में बात कर रहे थे। कायली अपने भाई को अपना वादा याद दिला रही थी। टिम कह रहा था कि यह बेकार है और फिर कायली उसे अपने होटल में छोड़ देता है। और हमें पता चलता है कि वे शीशा तोड़ने की बात कर रहे थे। कायली अपने भाई से कह रही थी कि तुम अपना वादा तोड़ रही हो और कहती है कि मुझे आईना मिल गया है और मैं उसे तोड़ दूंगी। आप चाहें तो मेरा साथ दे सकते हैं। यहाँ का सीन कट जाता है और 11 साल पहले के सीन को दिखाया जाता है जहां भाई बहन छोटे होते हैं। वे अपने माता पिता के साथ एक नए घर में शिफ्ट हो जाते हैं। नीलामी में दिखाया गया प्राचीन दर्पण यहाँ दिखाया गया है। उनकी मां ने इसे खरीदते समय अपने घर पर रखा है। शायद वे फिल्म में इस आईने के बारे में बात कर रहे थे। जब उनकी मां आईने के सामने गई तो उनके साथ कुछ अजीब हुआ। उसके शरीर पर चोट के निशान दूसरी तरफ बड़े बड़े दिख रहे थे। उनके पिता के साथ हो रही थी ये अजीबोगरीब हरकतें। वह अपने घर के सदस्यों को छोड़कर अपने घर में किसी की आवाज सुन रहा था। फिर फिल्म में वर्तमान दृश्य दिखाया गया है। कायली के पिता सपने देखते हुए आईने के सामने उस पर वार कर रहे थे। इस सपने से वह डर जाती है। अगली सुबह कायली शीशे को अपने घर ले जाती है जहां वह बचपन से रहती थी। इधर कायली को टिम स कॉल प्राप्त होता है। वह उसके मिशन में उसका साथ देगा। वह उसे अपने पुराने घर में मिलने के लिए कहती है और यहीं से फिल्म में पिछले दृश्य दिखाए जाते हैं। 11 साल पहले का दृश्य। टिम्स की मां को लग रहा था कि आईने के आने के बाद से उनके घर के पौधे मर चुके हैं। टिम और कायली को जमीन पर खेलते हुए दिखाया गया है और कायली अपने घर में बने ऑफिस में एक लड़की को देखती है। वह उनकी मां नहीं थी। वह अपने पिता से उसके बारे में पूछती है। उसके पिता ने उसे लड़की के बारे में बताने से इनकार कर दिया और कह रहा था कि वह किसी लड़की को नहीं जानता। वह किसी लड़की को घर नहीं लाया। बाद में वर्तमान दृश्य को कायली और टिम को अपने पुराने घर के अंदर आईने के साथ चलते हुए दिखाया गया है।
कायल ली ने वहाँ एक उन्नत प्रणाली बनाई है। कायल ली कैमरे में रिकॉर्डिंग करते हुए बताती है कि उसने अपने घर में कैमरे और अलार्म लगा रखे हैं। इसके साथ ही उसने एक गुप्त कमरे में एक लंगर लगा रखा है। और अगर वे इसे 30 मिनट के भीतर रीसेट नहीं करेंगे तो यह शीशा तोड़ देगा। इसका मतलब है कि वे एंकर को आईने के सामने रखेंगे। उन्हें तैयार किया गया था। मरेंगे तो किसी तरह शीशा तोड़ देंगे। वे ऐसा क्यों करना चाहते हैं? क्योंकि कायली को लगता है कि आईना भूतिया है। वह इस आईने को पूरी दुनिया के सामने भूतिया साबित करेगी। वह शीशे को तोड़ते हुए उसे तोड़ना चाहती है। वह कुछ जीवित चीजों को दर्पण जैसे पौधों और कुत्तों के पास रखती है और उसका इतिहास बता रही थी। वह उस आदमी से कह रही थी जिसने शीशा खरीदा है, उसका नाम लेसर ग्लास रखा है और अपने घर में चिमनी के ऊपर शीशा लगा रखा है। शीशा लगाने के कुछ दिनों बाद आग लगने से उस व्यक्ति की मौत हो गई। डरावनी बात यह थी कि उसके नौकरों ने बताया कि उन्होंने उसे मौत के बाद आईने में देखा है। कायल ली कैमरे को बता रही थी कि आखिर नीलामी में आईना बिक गया। एक और आदमी ने इसे खरीदा। जब आदमी ने खरीदा तो वह अधिक वजन का था, इसका मतलब है कि वह मोटा था। शीशा खरीदने के बाद उनका वजन कम होता है। इसी तरह वह एक दिन मर जाता है और फिर शीशा बेचते समय दूसरी महिला के पास पहुंच जाता है। उसने इसे अपने बाथरूम में रखा है और उसकी बाथरूम में मौत हो गई है। कई जिंदगियां लेने के बाद आईना एक महिला के पास पहुंचता है। महिला ने इसे अपने कमरे में रख लिया है। घर में शीशा लगाने से उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद यह शीशा कायली और टिम के घर पहुंचता है। कायली इस इतिहास को आईने में बता रही थी, लेकिन टिम इसे बकवास कह रही थी। उनका कहना है कि अगर ऐसा है तो हमने आईना क्यों नहीं तोड़ा। उसने जो कहा उसे साबित करने के लिए वह टिम को आईना तोड़ने के लिए कहती है। टिम स्टूल पकड़े हुए आईने के पास जाता है, लेकिन उसे तोड़ नहीं पाया। वह अपनी बहन से कहता है कि अगर मैं इस शीशे को तोड़ूंगा तो तुम्हें भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। कायल ली कहती है, देखो, मैंने जो कहा वह मैंने साबित कर दिया। जैसे ही आप आईने के सामने जाते हैं यह आपकी सोच को बदल देता है। उनके अनुसार आईना लोगों के दिमाग को नियंत्रित कर सकता है, इसलिए उसने शीशा तोड़ने के लिए मैकेनिकल एंकर लगाया है। वह अपने भाई से कह रही थी कि उसने इस शीशे को तोड़ने के लिए एक उचित योजना बनाई है। उसने अपने मंगेतर से उसे हर घंटे फोन करने के लिए कहा है और उससे कहा है कि उसने अपने मंगेतर से यह पूछा है, इसलिए अगर हम इसका जवाब नहीं देंगे तो वह मदद के लिए आएगा। शायद हम उस समय मुसीबत में पड़ेंगे। अब फिर 11 साल पहले का सीन दिखाया गया है। टिम और कायली छोटे बच्चे थे। उनके पिता के हाथ पर पट्टी बंधी थी, लेकिन उन्होंने उसे हटा दिया और काम करने लगे। वह अपने हाथ पर फिर से बैज देखता है। इसमें दिखाया गया है कि आदमी आईने के सामने बैठा है। वह इस पट्टी से तंग आ गया था और पट्टी को हटाते समय गलती से अपना कील निकाल लिया है। टिम के पिता को उस रात अपने कार्यालय में किसी के साथ बात करते हुए दिखाया गया है।
लेकिन कोई नहीं था। जब उनकी पत्नी आती है और पूछती है कि वह किसके साथ बात कर रहा था, उसने कोई जवाब नहीं दिया और उनके बीच झगड़ा हो गया। अगले दिन टिम्स का कुत्ता अपनी माँ को चिढ़ाते हुए दिखाया गया है और शीशे के कमरे को देखकर भौंक रहा था और माँ ने उसे कमरे में बंद कर दिया है। जब वे कमरा खोलते हैं तो कमरे में कुत्ते को बीमार पाते हैं। कुछ दिनों के बाद कुत्ता मर जाता है। बाद में वर्तमान दृश्य फिल्म में दिखाया गया है। कायल ली ने एक कुत्ते को शीशे के सामने रखा है, यह साबित करने के लिए कि कुत्ता बीमार होने से नहीं मरा, बल्कि आईने की वजह से मरा। टिम कायली से कहता है कि यह तुम्हारे दिमाग में चल रहा है क्योंकि तुम बीमार हो, यह आपका मतिभ्रम हो सकता है और यह कहकर वह कुत्ते को आईने के सामने छोड़ देता है। कायल ली को लग रहा था कि टिम सही कह रहा है। उसने अपने जीवन में कई कठिनाइयां देखी हैं, शायद यही उसका असर है। अब वह टिम पर विश्वास कर रही थी और वे फिर बात करते हुए शीशे के कमरे में चले गए। कमरे में पौधों को मरता देख वे चौंक जाते हैं। कमरे में लगे कैमरे एक दूसरे के सामने थे। इसका मतलब है कि वे आईने की रिकॉर्डिंग नहीं कर रहे थे और फुटेज देखकर उन्हें पता चलता है कि भाई बहनों ने ऐसा किया है। उन्हें याद है कि उन्होंने ऐसा कब किया था, लेकिन उन्हें कुछ याद नहीं रहा। कायल ली कहता है, मैं कह रहा था कि मैं ठीक हूं और इस आईने ने हमारे साथ फिर से दिमागी खेल खेला है। टिम कुछ समझ नहीं पा रहा था और घर से निकल गया। वह फिर से अपने मनोचिकित्सक को बुलाता है, लेकिन कुछ ही सेकंड में वह खुद को घर के अंदर पाता है। ये सब देखकर कायली समझ गई कि आईने ने उन्हें अपना अगला निशाना बनाया है। वह टिम से सावधान रहने के लिए कहती है। उसे लगता है कि आईना उन्हें कुछ भी कर देगा और उन्हें नुकसान पहुंचा सकता है। पिछला दृश्य दिखाया गया है और हमें पता चलता है कि उनके परिवार में तनाव है। उनका रिश्ता भी टूट गया। उनके माता पिता प्रभावित हुए और उनकी मां को लगता है कि टिम का पिता उन्हें धोखा दे रहा है। वह पति के ऑफिस रूम में जाकर चेक करती है। वह कई बार लिखे एक कागज पर एक लड़की का नाम देखती है। ये वो लड़की थी जिसके सामने शीशा है। लड़की मर चुकी थी और शायद वह आईने के अंदर है। कायल ली ने उसे उसके पिता के कार्यालय में देखा है। ये सब समझने के बाद कायली की मां आईना तोड़ने की कोशिश करती है। आईने को कुछ नहीं हुआ है और उसके पास कायली की मां है। उसने शीशे के सामने अपनी शर्ट खोली और अब उसके पेट से खून बह रहा था। वह अपने बच्चों को मारने वाली थी क्योंकि वह आईने के पास थी। वे अपनी मां से बचने के लिए खुद को एक कमरे में बंद कर लेते हैं। इसी बीच उनके पिता वहां पहुंच जाते हैं। उसने स्थिति को समझा और अपनी पत्नी को एक कमरे में बंद कर दिया। उसने अपने बच्चों को अपनी मां के पास जाने से मना किया है। उनके घर में अजीब तरह से दिन बीत रहे थे। उनके घर में किराना भी खत्म हो गया था क्योंकि उनके पिता हमेशा आईने के सामने बैठते हैं। वह आईने से ऐसे बात करता है जैसे कोई उसे अंदर से जवाब दे रहा हो। कायल ली अपनी मां के लिए चिंतित थी क्योंकि उसके पिता उसे किसी डॉक्टर के पास नहीं ले गए थे।
चिंतित होकर कायली अपनी माँ से मिलने जाती है, लेकिन उसकी हालत और भी खराब थी। वह फिर से अपनी बेटी पर हमला करता है। कायली अपना कमरा छोड़कर फिर से ताला लगा देती है। बाद में वर्तमान दृश्य को फिर से फिल्म में दिखाया गया है। कायली के घर में रोशनी चली गई है, इसलिए वह मशाले जलाती है। ऐसा करने पर उसे अपने घर में टूटी थाली मिलती है। वह चिंतित थी कि यहाँ एक थाली इस तरह कैसे टूट सकती है। वह अपने मोबाइल की लाइट से प्लेट देखती है, लेकिन उसे कुछ नहीं मिलता। अब वह मानती है कि यह आईना यह सब कर रहा है। आगे बढ़ते हुए उसकी मृत मां सामने आती है और वह डर जाती है। कायली ने बचने के लिए प्लेट के टूटे हुए टुकड़े से उसका अंत किया। होश में आने पर उसे पता चलता है कि उसकी मां नहीं बल्कि उसकी मंगेतर थी और उसने उसे खत्म कर दिया। टिम यह देखकर अपनी बहन को घर से निकाल लेता है। वह एम्बुलेंस और पुलिस को फोन करता है। टिम भी मानता है कि आईना यह सब कर रहा है। वह अपनी बहन को घर से बाहर रहने के लिए कहता है। उनका कहना है कि आपने जो एंकर लगाया है वह अपने आप शीशा तोड़ देगा। यह कहते ही प्रकाश आ जाता है। वे घर के अंदर अपने जैसे लोगों को देख रहे थे। उन्हें देखकर वे डरने लगे। टिम कह रहा था कि आईना उन्हें यह दिखा रहा है, लेकिन कायली को लगता है कि वे घर से बाहर नहीं हैं। यह उनका मतिभ्रम है कि वे घर से बाहर हैं। दरअसल वे घर के अंदर हैं और आईना उन्हें खत्म करना चाहता है। भ्रमित होकर वे घर के अंदर चले जाते हैं। वे उस लड़की को देखते हैं जिसके साथ उनके पिता बात करते थे, जिनकी आत्मा आईने में कैद हो गई थी। वह अपनी अजीब आवाज में कह रहा था कि मैंने तुम्हें यहाँ सीन कट करने से मना किया है। और पिछले सीन को दिखाया गया है कि उनके पिता ने उनकी मां को कमरे से रिहा कर दिया है। वह अपने बच्चों पर हमला करने के लिए आगे बढ़ रही थी। कायली अपने भाई को दौड़ने के लिए कहती है और मैं मां का ध्यान भटका दूंगी। कायली अपनी मां का ध्यान भंग करते हुए उसे बंद कर देती है और कमरे की खिड़की से कूद जाती है। वर्तमान दृश्य में उनके सामने टिम के पिता की आत्मा को दिखाया गया है। बीते सीन के मुताबिक टिम घर से बाहर नहीं निकला। कायली फिर अपने भाई को लाने के लिए घर के अंदर जाती है, लेकिन उसकी मां उसे फिर से पकड़ लेती है। वह अपनी गर्दन दबा रही थी, लेकिन उसके पिता आकर उसकी मां को खत्म कर देते हैं। भाई बहन डर गए और शीशा तोड़ने की कोशिश कर रहे थे। शीशा टूटने की वजह से कायली के पिता उसे खत्म करने के लिए उसके पीछे आते हैं। टिम उसे ऐसा करने से रोकता है और बंदूक उठाता है और अपनी बहन को बचाने के लिए अपने पिता की ओर इशारा करता है। अजीब तरह से टिम अपने पिता को खत्म करने वाला नहीं था, लेकिन उसके पिता ट्रिगर दबाते हैं और खुद को समाप्त कर लेते हैं। मरने से पहले उन्होंने अपने बच्चों को घर से बाहर निकलने को कहा है। जैसे ही वे बाहर आए, पुलिस आ गई और उन्होंने टिम को उसके पिता की हत्या के आरोप में पकड़ लिया। टिम आईने के सामने दिखाया जाता है और अतीत को याद करते हुए वर्तमान दृश्य में आईने पर आक्रामक हो जाता है और वह तुरंत एंकर का बटन दबा देता है, तो एंकर शीशा तोड़ देगा। एंकर के चलते ही टिम की बहन उसके सामने आ जाती है।
यहाँ तक कि उन्हें सामने कोई दिखाई नहीं दे रहा था। आईना यह सब दिखा रहा था, जो आईने में नज़र नहीं आ रहा था। उसकी बहन आईने के सामने थी। इस दौरान पुलिस वहाँ पहुँच गई है। टिम को दूसरी बार जेल जाना है। अब उसने अपनी बहन की हत्या कर दी है। पिछला दृश्य दिखाया गया है जहाँ टिम खिड़की में अपने मृत माता पिता को देखता है। सीन कट जाता है और वर्तमान सीन दिखाया जाता है। टिम वही सीन देख रहा है जो उसने पहले देखा था। इस बार वह अपनी बहन को अपने माता पिता के साथ देख रहा था, जिसे उसने अब खत्म कर दिया है। टिम और कायली इस आईने से नहीं जीता। उनका परिवार एक बार फिर बर्बाद हो गया। यही यह फ़िल्म खत्म होती है। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आपको पसंद आया तो Thunder Poke चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।